Delhi में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन अब होने में महज कुछ दिनों का समय बचा है और Delhi को सजाने संवारने की जो प्रक्रिया है वो अंतिम दौर में। हमारे साथ Saurabh bhardwaj हैं, दिल्ली सरकार के मंत्री हैं। सर, किस तरीके की सजावट हो रही है और चूंकि अब बहुत कम समय रह गया है, क्या दिल्ली पूरी तरह से तैयार है?
देखिए, मुख्य अरविंद मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी का निर्देश है कि दिल्ली के अंदर दिल्ली सरकार की कोई कमी ना रह जाए और जी ट्वेंटी के अंदर आने वाला हर आदमी दिल्ली वालों को और दिल्ली को याद रखे। इसलिए जितनी भी रोड्स हैं सबको सजाया गया है, संवारा गया है, मेंटेनेंस की जा रही है, चाहे पैदल चलने के लिए जगह हो, चाहे साइकिलिंग की जगह हो, सबको खूबसूरत बनाया गया है। लाखों पेड़ पौधे लगाए गए हैं। जितने फ्लाईओवर्स हैं उनके नीचे खूबसूरत चित्र हमारे कल्चर को, हमारी हिस्ट्री को दिखाने के लिए बनाए गए हैं। जितने हमारे ऐतिहासिक स्थल हैं उनको रोशन किया गया है, उनको संवारा गया है, सजाया गया है। जितने टूरिस्ट स्पॉट्स हैं उनके ऊपर दिल्ली सरकार ने काम किया है। हेल्थ डिपार्टमेंट के डॉक्टर सभी होटल्स के अंदर चौबीस घंटे मौजूद रहेंगे, चौबीस घंटे। हमारी जो एडवांस सपोर्ट की एम्बुलेंसेज हैं वो इन कारकेट्स के साथ हमेशा मौजूद रहेंगी, हमारे स्पेशलिस्ट मौजूद रहेंगे। हर तरीके की तैयारी दिल्ली सरकार ने कर ली है और दिल्ली वासी अपने मेहमानों के इंतज़ार में आज हैं कि जब वो जाएं तो दिल्ली सरकार को और Arvind Kejriwal की सरकार को याद रखें।
सर, खूबसूरत बनाया जा रहा है दिल्ली को, लेकिन इस खूबसूरती में एक विवाद भी आ गया जब शिवलिंग जैसे फव्वारे वहाँ पर बनाए गए थे। पहले तो ये बताया जा रहा था कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने वो बनाया है, अब वो एल जी साहब ने ही बनाया है। इस पूरे मामले में आम आदमी पार्टी का रुख क्या है अभी?
देखिए, मामला तीन दिन पहले भारतीय जनता पार्टी ने उठाया और उन्होंने कहा कि ये काम Arvind Kejriwal जी की सरकार ने किया है, लिहाजा आतिशी के ऊपर एफ I R दर्ज कराई जाए। जब पता चला कि ये काम उनके द्वारा लगाए गए एल जी साहब ने किया है, तब से भारतीय जनता पार्टी चुप है, गायब हो गई। ये भगवान शिव का प्रतीक, भगवान शंकर का प्रतीक शिवलिंग होता है, जिसको हम लोग पूजा करते हैं, जिसका हम जल अभिषेक करते हैं, उसको इस तरीके से फुव्वारे या झरने की तरह इस्तेमाल करना पाप है। एल जी साहब ने पाप किया है और एल जी साहब को अपने पाप का प्रायश्चित करना चाहिए।
कैसे प्रायश्चित करेंगे? कल आपकी पार्टी के कुछ विधायकों ने दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों से मुलाकात की थी, उनके खिलाफ एफ I R और मुकदमा दर्ज कराने की बात की थी। आम आदमी पार्टी इस मामले को लेकर के आगे जाने वाली है?
देखिए, अगर भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार सही में हिंदुओं की भावनाओं का ध्यान रखती है तो उनको अपने एल जी के खिलाफ एफ I R दर्ज करानी चाहिए, वरना ये बात सामने आ जाएगी कि भारतीय जनता पार्टी एक झूठी ठेकेदारी करती है, सिर्फ विवाद करने के लिए हिंदुओं का इस्तेमाल करती है, मगर उनको ना हिंदुओं से मतलब है, ना आस्था से मतलब है, ना भगवान शंकर से मतलब है। और भारतीय जनता पार्टी पूरे देश के सामने एक्सपोज हो जाएगी।
एक सर अलग सवाल है, आज आदित्य एल वन की लॉन्चिंग हो रही है, आ, कुछ दिन पहले चंद्रयान थ्री की लैंडिंग हुई थी बहुत सफलतापूर्वक। आ, कितना सफल वैज्ञानिकों का ये उपलब्धि आप मानते हैं?
देखिए, आज से करीब पचास साल पहले उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हमारे पूर्वजों ने की। विक्रम साराभाई हों या और ए पी जे अब्दुल कलाम हों, ये बड़े बड़े महान वैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने जीवन में सिर्फ और सिर्फ स्पेसशिप्स को, स्पेस साइंस को अपना एक एक पल दिया। आज उन लोगों की आत्मा बहुत प्रसन्न होगी कि वर्षों की मेहनत के नतीजे से चंद्रयान जा रहा है, सूर्ययान जा रहा है। और मैं देश के सभी वैज्ञानिकों को सलाम करना चाहता हूँ, शुभकामनाएं देना चाहता हूँ कि आज विज्ञान की जीत हुई। बच्चे पढ़े लिखें, वैज्ञानिक बने, इंजीनियर बने, इस सोच के साथ हमें देश को आगे बढ़ाना पड़ेगा।